Hey guys, welcome to my channel Trickinfo. मेरा नाम है राहुल, स्वागत है आपका आज की इस न्यू वीडियो में।
दोस्तों, अगर आपका भी वोटर आईडी कार्ड खो गया है, फट गया है या फिर पुराना हो गया है तो आप online voter ID PVC card apply कर सकते हैं। बिल्कुल न्यू प्रिंट होकर आपको मिलेगा। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की तरफ से अब काफ़ी hi tech और न्यू फीचर के साथ न्यू voter ID card मिल रहे हैं, जिसका कोई भी शुल्क नहीं लगेगा, बिल्कुल फ्री में आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं आपको लाइव दिखा देता हूं कि आप इसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं। सबसे पहले आप लोगों को nvsp.in के इस ऑफिशियल पेज पर आना है। इसके बाद आपको थोड़ा नीचे आना है, यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा आपको वोटर पोर्टल बीटा। इसके बाद आप इस पेज पर आ जाएंगे लॉगिन वाले। यहाँ पे आपको क्रिएट एन अकाउंट पे क्लिक करना है। फिर यहाँ पे आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं अपनी ईमेल आईडी या फिर अपने मोबाइल नंबर से। तो मैं यहाँ पे मोबाइल नंबर पे क्लिक कर देता हूँ। मोबाइल नंबर यहाँ पे फिल करने के बाद मेरे को सेंड OTP पे क्लिक करना है। मेरे नंबर पर OTP भेज दिया गया है। OTP आ गया, वो मैंने फिल कर दिया। अब मेरे को वेरीफाई पे क्लिक करना है। इसके बाद क्रिएट your account, ठीक है, सक्सेसफुल हो चुका है, कॉन्ग्रेचुलेशन। अभी हमारा पेज रिफ्रेश हो रहा है। अब यहाँ पे क्रिएट पासवर्ड का ऑप्शन आ रहा है। मैं आपको बता देता हूँ, आपको एक स्ट्रॉन्ग पासवर्ड बनाना है, यानी कि capital letter, small letter, symbol plus numeric, ठीक है। इस तरीके से आप यहाँ पे पासवर्ड क्रिएट कर सकते हैं और फिर सॉल्व the math, ठीक है। सब कुछ फिल करने के बाद नीचे टर्म एंड कंडीशन पे क्लिक करके आप क्रिएट अकाउंट पे क्लिक कर दीजिए। तो अब आपका अकाउंट यहाँ पे क्रिएट हो चुका है। अब आपको welcome पे क्लिक करना है। फिर एक छोटी सी डिटेल आपको यहाँ पे फिल करनी है, जैसे आपका नाम, सरनेम, स्टेट और जेंडर। तो सब कुछ फिल करने के बाद आपको नीचे सबमिट पे क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ पे लॉगिन हो चुके हैं। अब सेकंड नंबर पे एक ऑप्शन आ रहा है correction in voter ID card, ठीक है। आपको यहाँ पे करेक्शन कुछ नहीं करना, लेकिन अप्लाई करने के लिए आपको इसी वाले ऑप्शन पे क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पे ऊपर मेरा नाम आ जाएगा, नीचे let's start पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद दो ऑप्शन आ रहे हैं, do you already have voter ID number, अगर नहीं है तो नो पे क्लिक करके आप अपना डाटा फैच कर सकते हैं, अपनी डेट ऑफ बर्थ और अपना नेम डालकर, ठीक है। अगर आपके पास voter ID card number है तो आप येस पे क्लिक कर दीजिए। इसके बाद नीचे आपको अपना voter ID card number enter करना है। उसके बाद नीचे फैच डिटेल पे क्लिक कर दीजिए। फिर यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा जो आपने voter ID card number दिया है उसकी जो डिटेल है वो फाउंड हो चुकी है। अब आपको प्रोसीड पे क्लिक करना है। इसके बाद जो आपका रिकॉर्ड मिला है उसमें सारे जो आपकी डिटेल है वो सामने आ जाएंगी, आपका नाम, जेंडर, स्टेट और एपिक नंबर, ठीक है, सारी चीज़ आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, प्लस फादर नेम और सारी चीज़ें यहाँ पे, आपका पोलिंग स्टेशन, पार्ट नेम, ठीक है, असेंबली कॉन्स्टिट्यूएंसी, सारी चीज़ें यहाँ पे क्रॉस चेक करने के बाद आपको सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर आपके सामने ये चार ऑप्शन आ जाएंगे। तीसरे नंबर पे आ रहा है issue of replacement EPIC without correction, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद नीचे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिए।
फिर ये पूछ रहा है you need to update your mobile number, ठीक है, यानी कि आप अपना नंबर ऐड प्लस अपडेट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर कर देता हूँ। इसके बाद सेंड OTP पे आपको क्लिक करना है। इसके बाद वेरिफिकेशन कोड आएगा, फिल करने के बाद आपको वेरीफाई पे क्लिक करना है। Success, your mobile number is verified. फिर आपके सामने ये तीन ऑप्शन आएंगे, यानी कि हमारा वोटर आईडी कार्ड खो चुका है या फट चुका है या फिर पुराना हो चुका है, ठीक है। अगर आप लॉस्ट वाले पे क्लिक करेंगे यानी कि खो गया है तो आपको यहाँ पे FIR की कॉपी अपलोड करनी पड़ेगी, ठीक है। अधिकतर लोग डिस्ट्रॉय पे क्लिक करते हैं क्योंकि हमारा फट गया है या फिर कटा फटा सा हो गया, इस तरीके का हो चुका है। तो मैं सेकेंड वाले पे क्लिक कर देता हूँ, डिस्ट्रॉय वाले पे। इसके बाद नीचे वापस से दो ऑप्शन आ रहे हैं, yes I have Aadhaar number या फिर I am not able to furnish my Aadhaar number, ठीक है। तो मेरे पास आधार नंबर है तो मैं येस पे क्लिक कर देता हूँ। इसके बाद मेरे को यहाँ पे अपना enter your Aadhaar number fill करना है, ठीक है। आधार नंबर फिल होने के बाद राइट का निशान बना हुआ आ जाएगा, थोड़ा सा नीचे आना है आपको। यहाँ पे आपको लिखना है reason of replacement of voter ID card, तो यहाँ पे आप टाइप कर दीजिए my voter ID card damage, ठीक है। ये लिखने के बाद आपको नीचे सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक करना है। फिर आपने जितनी भी डिटेल फिल करी है वो आपके सामने ओपन होकर आ जाएगी क्रॉस चेक करने के लिए। फॉर्म 8 सारी चीज़ें आप चेक कर सकते हैं, आपका नाम, आधार नंबर, फ़ोन नंबर, ठीक है। सारी चीज़ें चेक करने के बाद नीचे सबमिट पे आपको क्लिक करना है। You have successfully submitted your application, ठीक है। यहाँ पर आपको एक रेफरेंस आईडी नंबर मिल जाएगा जिसे आप कॉपी कर सकते हैं, प्लस आपके रजिस्टर्ड फ़ोन नंबर पर ये मैसेज भी भेजा जाएगा, यहाँ से भी आप इसे कॉपी कर सकते हैं। इसके बाद आपको वापस इसी पेज पर आना है लॉगिन वाले पर, और यहाँ आप ऊपर की तरफ देख सकते हैं 3 डॉट बने हुए हैं, आपको इस पर क्लिक करना है। फिर आपके सामने ये लिस्ट आ जाएगी, यहाँ पे ट्रैक स्टेटस वाला जो ऑप्शन आ रहा है आपको इस पर क्लिक करना है, और जो आपको रेफरेंस आईडी मिली थी आपको यहाँ पे वो फिल करनी है। इसके बाद नीचे ट्रैक your status का ऑप्शन आ रहा है, इस पर क्लिक कर दीजिए। ट्रैक your application status, आपका जो रेफरेंस आईडी आपको मिली थी उसमें जो भी डिटेल आ रही थी वो आपके सामने आ चुकी है, आपने किस डेट में इसे सबमिट करा था, ठीक है ना।
का जो
और सबसे नीचे देखिए एक्सेप्ट एंड रिजेक्टेड का ऑप्शन आ रहा है। अगर सारी चीज़ें जो आपने फिल करी हैं बिल्कुल ठीक हैं तो ये एक्सेप्ट हो जाएगा, अगर कोई भी उन्हें गलती नजर आई तो वो रिजेक्ट कर देंगे, ठीक है ना। तो एक्सेप्ट होने के बाद ये आपका ग्रीन हो जाएगा, ऐसे ही आप क्रॉस चेक करते रहिएगा, और जब ये ग्रीन हो जाएगा आपके होम एड्रेस पर आपको ये भेज दिया जाएगा, पोस्ट के थ्रू आपके पास ये भेजा जाएगा। तो बिल्कुल इसी तरीके से आप अपना voter ID PVC card online apply कर सकते हैं, जो कि काफ़ी hi tech हो चुका है अब।
ठीक है गाइस।
और अगर आपकी कोई और क्वेरी हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.